प्रतिवर्ष अनुसार इस वर्ष भी महाशिवरात्रि पर्व पर श्री पिपलेश्वर महादेव मंदिर पलसूद में सतपुड़ा की दुर्गम पहाड़ियों में स्थित प्रसिद्ध मंदिर तोरण माल और ओंकारेश्वर जाने वाले तीर्थयात्रियों के लिए नगर के जन सहयोग से श्री पिपलेश्वर महादेव मंदिर समिति ने साबुदाने की खिचड़ी और चाय बांटी। रात्रि 8 बजे पिपलेश्वर महादेव की महाआरती की गई। महाशिवरात्रि को लेकर मंदिर में आकर्षक विद्युत साज सज्जा की गई और मंदिर को फूलों से सजाया गया। पिपलेश्वर महादेव का विशेष आकर्षक श्रृंगार किया गया। श्री पिपलेश्वर महादेव मंदिर समिति के कालू नायक, सतीश गोले, सीताराम गोले ने बताया कि 19 वर्ष से नगर के जन सहयोग से प्रसादी बांटी जा रही है। श्री पिपलेश्वर महादेव का शिवडोला मंदिर से निकाला गया, जो नगर के मौसम चौराहा, Sai colony, bus stand, Ganesh मंदिर, हनुमान मंदिर, राम मंदिर होते हुए श्री पिपलेश्वर महादेव मंदिर पहुंचा, जहां पर महाआरती का समापन किया गया। शिव डोले में ढोल ताशे, डीजे आकर्षक झांकी रही। पलसूद से जहरिया डुडवे की रिपोर्ट।
आज महाशिवरात्रि में मंदिर में आए, आप इसको लेकर क्या कहोगे?
आज महा ओम नमः शिवाय पहले तो कहूँगी मैं महादेव का नाम लूँगी। और आज महाशिवरात्रि का पर्व बहुत ही उत्साहपूर्वक मनाया जा रहा है, जिससे हमारे ग्राम के सभी निवासी यहाँ पधारे हुए हैं और ग्राम के साथ साथ आसपास के लोग भी पधारे हुए हैं। और मुझे शिव पार्वती जी की पूजा की और बहुत अच्छा लगा। आज मैं अपने परिवार के साथ यहाँ पर सम्मिलित हुई हूँ। और हमारे यहाँ ग्राम पलसूद में बहुत ही समय से महाशिवरात्रि का पर्व मनाते आ रहे हैं, बहुत उत्साहपूर्वक मनाते हैं। साथ ही हमारे जो भाई हैं सभी अपना पूरा सहयोग करते हैं। और हमारे भोलेनाथ जी के मंदिर को बहुत ही सुंदर सजाया गया है, जो आप लोगों को दिखाया जाएगा। और साथ ही सभी बालक हैं, वो तो बहुत ही अच्छा लग रहा है हमें यहाँ आकर। और क्योंकि आज शिवरात्रि है तो वैसे अच्छा लगेगा ही, लेकिन यहाँ जो भीड़ भाड़ नजर आ रही है सभी जो हमारे
आप कितने वर्षों से आ रहे हो उस मंदिर में?
हम यहाँ पर, मैं तो यहाँ की निवासी हूँ, काफ़ी समय से आ रही हूँ। जब से ये मंदिर का निर्माण हुआ है, बनाया गया है, तब से मैं यहाँ आ रही हूँ।
इस मंदिर की कोई विशेषता है क्या?
क्या?
कोई विशेषता इस मंदिर की?
हाँ है ना, हमारे भोलेनाथ के मंदिर में कोई भी खाली हाथ नहीं जाता है। जो भी मन्नत होती है वो पूरी होती है, बस मन में आस्था होनी चाहिए।
ये महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर खिचड़ी प्रसादी का आयोजन किया जा रहा है यहाँ पे पिपलेश्वर महादेव मंदिर समिति द्वारा और नगर के सहयोग से होता है। ये पिछले 19 वर्षों से ये खिचड़ी प्रसादी का प्रोग्राम चल रहा है और ये धार झाबुआ वो आसपास के भी बहुत सारे लोग आते हैं। कम से कम पलसूद नगर के सहयोग से होता है। ये 19 वर्षों से चलते आ रहा है।
कितने कुंटल की खिचड़ी बनती?
ये लगभग 10 से 12 क्विंटल हो जाता है और शाम को महाप्रसादी और महाआरती होती है। और आज शिव डोला भी निकाला जाएगा आज शाम को 4 बजे।
क्या नाम है आपका?
पिंकी ठाकुर, इंदौर।
कहाँ से आए हो आप? कैसा लगा आपको यहाँ आज?
यहाँ का एटमॉस्फेयर अच्छा लगा है। वैसे हम लोग हर साल आते हैं, प्रसादीकरण भी बहुत अच्छा लगा है और मंदिर में दर्शन करके भी बहुत अच्छा फील हुआ है।
कितना टाइम से आ रहा हूँ?
2-3 साल।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।